बिस्मिल्लाइ रह्मान रहीम, आज मैं आपको लेक्चरशिक और PPSC, CSS के जितने भी एक्जाइम्स हैं, उनके लिए English Literature, Language and Linguistics इन पर मुश्टमिल एक सीरीज शुरू कर रहा हूँ, जिसका आज ये पेपर नंबर वान है English Language, Literature and Linguistics for the exams of Lectureship, Subjects, Specialist, PPSC, SPSC, BPSC, KPSC, FPSC, CSS, PMS और जितने भी NTS के exams होते हैं उन सब के लिए तो इसका first question देखें, who believed that, who said that, who defined that, शायरी की, poetry की ये definition किसे ने की है Poetry is the spontaneous overflow of emotions शायरी, poetry, जजबात की बहतात है, overflow है, कसरत है, कौन से जजबात की बेसाफता, spontaneous जजबात जो होते हैं Poetry is the spontaneous overflow of emotions नमबर वन ये पे William Blake, नमबर टू, Lord Byron, नमबर थ्री William Wordsworth, नमबर पोर, John Keats तो इसको William Wordsworth ने इसकी तारीप किये William Wordsworth नमबर सेकंड, पीवी शैले, परसी बाइसे शैले, ब्रीटिश में इसको शैले पढ़ते हैं, और अमेरिकन में इसको शैली पढ़ते हैं परसी बाइसे शैले या शैली, रोटा फेमस ऐलेजी, एक मशूर, मर्सिय लिखा, ऐलेजी लिखी on the death of John Keyes, John Keyes की वफात पर, उसका नाम बताना कौन से लिखी नमबर वन, लिसिडास, नमबर टू, थिर्सिस, नमबर थ्री, एड़नेस, और नमबर फोर, इन मिमोरियम ए एचेट, तो पीवी शैले ने, जान Keyes की डेट पर, एड़नेस, एड़नेस जो है, एलेजी लिखी, मर्सिय लिखा, 1821 में, Keyes died on Friday, Keyes किस दिन पहुत हुआ, Friday को, 23rd February, 1821, इन रोम, इटली में, और कैसे पहुत हुआ, टीबी, ट्यूबल कर्लोसिस से, अब ये लिखी डास जो है, ये जॉन मिल्टर ने लिखी थी, 1637 में, इसका Cambridge के एक दोस्त था, किंग एड़वर्ड, Cambridge University में ये ग्लास पैलो थे, किंग एड़वर्ड की वफाग पर, डैप पर ये लिखी डास, 1637 में लिखी, जो Wales in Irish Sea, आइरलेंड के एक साहिल समंदर Wales नाम इलाके में, जब वो रिटर्निंग फ्राम डबलिन, डबलिन से वापस आ रहा था, तो उस वक डूब कर वो मरा, किंग एड़वर्ड, तो किंग एड़वर्ड की वफाग पर, जान मिल्टन ने, जिसने मशूर पोएम, जो एपिक पोएम है, पैरेडाइज लॉस्ट, वो लिखी, तो उसी ने ये लिसिडास 1637 में लिखी, थिर्सिस, ये थिर्सिस जो है, ये दिसंबर 1865 में लिखी गई, मैथ्यो आर्नल ने लिखी, मैथ्यो आर्नल का एक दोस्त था, शायर आर्थर हफ क्लाफ, वो 42 एज में फोटो हो गया, स्विजर लेंड से जब वो इटली जा रहा था, इन 1861 में, और वो मलेरिया से फोट हुआ, फलोनेंस, इटली के मशूर शहर फलोनेंस में फोट हुआ, एडोनेंस, इसका मैंने पहले बता दिया आपको, और ये डी जो है, इन मेमोरियम एह, एच एच, ये लॉड अपने कैबरेज उनिवस्टी के एक दोस्त, आर्थर हैंरी हादम, उसकी वफात पर लिखी, जो डाइड फौत हो गया, सेरिबल हैंरेज, यानि उसकी खून की जो शर्यान थी, दमाग की वो भट गई थी, इन्वियाना, ब्रेन हैमरेज जिसको बोलते हैं, वियाना में वो फौत हुआ, आर्थर हैंरी आलम, लौर्ड टैनिसन का ये फ्रेंड था, 1833 में, और वियाना क्या है, जर्म नारिज को क्वेस्टेन आता है, ये कैपिटल आफ ऑस्ट्रिया, ऑस्ट्रिया ये एक येर्पियन कंट्री है, वहाँ पर ये फौत हुआ, और जब ये फौत हुआ, तो इसकी एज थी 22, और आपको ये भी पता होना चाहिए, कि वियाना कंवेंशन, एक ट्रीटी इंटरनेशनल मौइदा है, वियाना कंवेंशन, जो इंटरनेशन ट्रीटी है, मौइदा है, उसके लिए भी वियाना, औ जाल हकुमत, कैपिटल वो मशूर है, 1979 में ये मौाइदा हुआ था, 1969 में और प्रमलगेशन जो है, 1980 में हुई थी, कुछ नमर थर्ड देखें, आप वहें, मौर्निंग समवन्स देथ, ऐसी नजम जो किसी की वफात पर लिखी जाए, कौड बैलड कहलाती है, एलेजी कहलाती है, सॉनेट कहलाती है, और गैलाती है, तो ये एलेजी कहलाती है, अब इसकी जो मिसालें, एग्जेम्पल्स हैं, लिसिजाज दे सकते हैं, आप एग्जेम्पल इसकी, थिर्सिस दे सकते हैं, मैथ्यो आर्नल की, एड़नस बीबी शेले की है, और इन मेमोरियम एच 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 शॉर्ट बर्ड लिया गया आर्थर हेंडरी हालम का तो यह आप इड्जेम्पल इसकी देश सकते हैं नमबर आगे फोर है अबाउट हूज मैथ्यो आर्नर सेड यह जो लाइन आगे लिखी हुई है मैथ्यो आर्नर ने यह किसके बारे में लिखी लाइन है एन इनिफैक्ट्चुल एंजल एक गैर मुस्तर फरिष्टा बीटिंग पीट रहा था इन दवोईड खला में इस लूमिनस विंग जा अपने दरक्षा रोशन परों को इन वें फिजूर तो यह लाइन लिखी है मैथ्यो आर्नर ने किसके बारे में लिखी है नमबर वन लॉर्ड बारन नमबर टू विलिम बलेक नमबर थ्रि जॉंड कीट्स नमबर पोर फीबी शैले चरह यह पीबी शैले के बारे में लिखी है पीबी शैले इसका अंसर है पीबी शैले An angel, an ineffectual angel beating in the void, his luminous wings is vain. Matthew Arnold ने P.V. Shelley के बारे में ये लाइन लिख़ी है. Member A. 5 है, the line she develops with beauty, beauty that must die. ये John Keats की poem के एक लाइन है, ये बताना है कि ये किस poem से लिग गई है. Odd on Melancholy, ये 1st July 1820 को जो है वो लिख़ी गई, Spring यानि मैं 1800, यानि 1st July 1820 में पबलिश हुई, और Spring यानि मैं 1890 में ये लिख़ी गई. नमर आगे 2 है, लेमिया, ये भी John Keats की poem है, 1st July 1820 को पबलिश हुई, September 1890 को ये लिख़ी इसने, नमर सी है, और नौना करेशिय नार्म, ये भी John Keats की poem है, ये पबलिश हुई 1820 में, और लिखी गई है, May 1890 में, तो इसका अंसर जो है, On, On, Melancholy, जो May 1890 में लिखी और 1st July 1820 में ये पबलिश हुई, इसमें से ये लाइन लिख़ी है, She develops with beauty, beauty that must die. नमर आगे 6 है, Who said this? ये किस ने कहा? यान ये लाइन किस ने बोली है? Poetry is the criticism of life. जो शायरी है, वो जिंदगी की तन्कीद है. नमर ए, मैथ्यो आर्नल ने ये कहा है, पिलियम वर्दवर्स ने कहा है, टी-ए सिलियट ने कहा है, लॉड वाइडन ने कहा है. तो इसका correct जो आंसर है, मैथ्यो आर्नल है. मैथ्यो आर्नल ने ये लाइन बोली है, Poetry is the criticism of life. नमर आगे 7 है, विच पिरियद इस इन इंग्लिश लिटरेचर, इस गाल दा एज ओफ दा अगस्टन एज, दा अगस्टन एज, दा एज अफ पॉप, या दा एज अफ रिजन अगुड सेंस, दा एज अफ द्राइडन, अद पॉप. सेवन नमबर में देखें, कि इसको कहा जाता है, तो इसका देखें, नमबर वन पे, अरली सिक्स्टीन सेंचरी, इसका आंसर जो कुरेक्ट है, वो अरली एटीन सेंचरी है, यह कुरेक्ट आंसर है, आपको एक चीज बचा दूँ मैं, इसको अगस्टन एज क्यों कहते हैं, इसलिए कहते हैं, कि जो सीजर अगस्टन था, वो रोमन एंपरर था, तो उसके दौर में, लिटरेचर में बड़ी तरक्की हुई, तो उसी के अंदर, अलेक्जेंडर पॉप, मशूर शाहर जो है, इंग्लिश का, जिसकी रेप अउफ दिलॉक है, और जिसके अंदर, सबसे पहले, हैरोई कपलेट जो है, इस्तमाल हुई, फिर जौन ड्राइटन, जो उसी के नाम से दिये जो ड्राइटन है, और इंग्लेंड का ये फर्स्ट पॉइट लॉरियेट है, जो 1668 में बनाया गया, इंग्लिश लेंग्विज का जो फर्स्ट पॉइट लॉरियेट है, वो जौन ड्राइटन है, इसी की वज़ा से इसको दिये जो ड्राइटन भी कहते हैं, और दिये जो पॉप भी कहते हैं, एज अपॉप इसलिए कहते हैं, कि अलेक्जेंडर पॉप सबसे प्रॉमिनेंट पॉइट था उस दौर में, और अगस्टन एज इसलिए कहते हैं, कि आगस्तिन जो है वो सीजर आगस्तर यानि कैसर रोम जिसको बोलते है उसके दोर में लिटरेचर में बड़ी तरक्की होई और आगस्तिन एज की जो टर्म है मशूर जो है फेमस नावलिस्ट गोल्ड समिथ है उसनी ये काइन की थी तो इसका correct answer है early 18th century तो early 18th century को age of reason and nonsense भी कहा जाता है age of pop भी कहा जाता है age of pop and dryden भी कहा जाता है august ने age भी कहा जाता है इसको और इसको दूसरे लफ़ों में neoclassical age भी कहा जाता है क्यों क्योंके classical जो writer थे roman writer जिनमें हॉरस हो गया और इस तरह के दूसरे पोईट उनकी इन्होंने यह जो पॉप है ड्राइडर ने इन्होंने काफी करने कोशिश की इस वजह से एट नमबर बश्चन देखें दा लिट्रियरी फिगर question number eight है दा लिट्रियरी फिगर वो हैड दा मोस्ट परनाउंस्ट इफ़ेक्ट ऑन जान कीज वाज यानि इसमें से कौन सी वह सक्सियत है परसनेलिटी है जिसका जान कीज की शायरी पर बहुत ज्यादा असर हुआ प्रणाउंस इफेक्ट हुआ, मुंताज नुमाय आउटस्टेंडिंग असर हुआ नमबर वन विलियम शेक्सपियर तू वेटवर्थ, डेंटे, पीबी शैले तो इसका अंसर है विलियम शेक्सपियर विश्चन नमबर नाइन देखें इस तरह की ये पांचे लाइने है जो स्टार्टिंग पॉइंट में इस तरह की ये पांचे लाइने हैं जो स्टार्टिंग पॉइंट में हैं इस तरह की ये पांचे लाइने हैं जो स्टार्टिंग पॉइंट में हैं यह है hard times novel है, यह published हुआ August 12, 1854 को, David Copperfield यह published as a serial हुआ 1849 to 1850 तक और 1st November 1850 को यह लिखा गया है, यानि published हुआ इस दोरान 1849 और 1850 के दोरान यह जो है नहीं, सीरियल के तोर पर यह लिखा गया, किस्तवार और 1st November 1850 को यह published हुआ Oliver Twist, Oliver Twist यह भी Charles Dickens का novel है और इसका दूसरा नाम है The Parish Boy's Progress यह published as a serial from 1837 to 1839 यह serial के तोर पर 4 दिकन लिखते रहे और यह 1838 में published हुआ Our Tale of Two Cities, दो शहरों की कहानी, No. 26, 1859 को यह published हुआ तो यह चार novel है, चार novel हों में से यह बताना है कि It was the best of time, It was the best of time, opening line किस novel किये तो यह are Tale of These Two Cities, उस novel की ओपनिंग लाइन ने, इक्तदाई लाइन है Question No. 10 है Suffocles, the great Greek playwright, dramatist, writer, poet, uses course उसने course को इस्तमाल किया है, a group of singers is called course To comment on the plays action, जो drama के action पर comment करता है, यह course जो ग्रूप of singers का एक course ग्रूप होता है, and to foreshadow, और यह पेशगी बता देता है, यह फोर्टेल, यह प्रटेंड, future events के मुस्तक्विल में क्या आने वाला है तो इसके लिए Suffocles ने chorus को इस्तमाल किया, before Suffocles, Suffocles से पहले, the number of chorus, chorus के जो गाईकार, गुलुकार, जो होते थे, singer होते थे जिनको उर्दु में अंतरा भी कहते हैं, या मिलकर गाना भी कहते हैं, a group of singers, singers के एक group है, had 12, थेवियन, persons, या singers, यह बारण सिंगर होते थे, Suffocles के ड्रामा लिखने से पहले, but Suffocles, increased or decreased, आपने यह बताना है, कि Suffocles ने, इन जो singers है, गुलुकार है, इन में इजाफा किया, या कम किया, इनको, the number of therbians, यानि persons, या singers का फ्राम 12, 12 होते थे, इसके दौर में यह बारह होते थे, बारह से इसने इनको बढ़ाया या कम किया, number A पे 12, number B पे 15, number C पे 18, number D पे 21, तो इसका correct answer है, B जुद, यानि यह 15, इसने 12 से बढ़ा कर इसको 15 का दिया, number A आगे 11 है, the greatest are the most famous Greek dramatists, writers और poets वर, कौन कौन से थे, Aristophanes, Ezekilus, Sophocles, Europides, या यह all of them, तो इसका correct answer है, all of them, all of them, यानि यह सारे के सारे, greatest dramatists थे, Greek, यूर, जो Greek dramatists थे, Aristopheles, Aristopheles, Ezekilus, Sophocles, Europides, यह सारे के सारे greatest, यह सब शामिल है, number 12 है, the father of Greek tragedy, Greek tragedy का father किसको कहा जाता है, या the founder of Greek tragedy, founder किसको कहा जाता है, या the first Greek tragic dramatist, या playwright, या poet किसको कहा जाता है, the master of Greek tragedy, या master of Greek tragedy, किसको कहा जाता है, originator of Greek tragedy, या the inventor of Greek tragedy, कौन था, number 1, Sophocles, number 2 पे, Europides, number 3 पे, Ezekilus, number 4 पे, Aristopheles, तो इसका correct answer है, C Jews, Ezekilus, Ezekilus, Ezekilus था, Ezekilus को father of Greek tragedy कहा जाता है, number 13 है, the first three early Greek tragedians, जो पहले तीन युनान के सबसे बड़े tragic dramatists थे, वो कौन थे, number 1, Ezekilus, Sophocles, Europides, ये तीन तीन का गुरूप है, number 2 पे, Sophocles, Europides, number 3 है, Aristopheles, number 4, Ezekilus, Plato, Sophocles, तो इसका correct answer, A जूज है, number 1, Ezekilus, Sophocles, Europides, ये तीन जो है ना सबसे बड़े great tragic dramatists है, Greek है, number 14 है, the first Greek tragedy, या the oldest surviving Greek play, या tragic play, या drama, कौन सा था, उसका नाम था, दपर्शियंस, ये पर्शियंस रामा था, ये 472 विफोर क्राइस्ट बीसी, इस अलाहिसलाम की पैदाय से 472 सन में, यानि 472 सन में, विफोर क्राइस्ट, यानि इस अलाहिसलाम से पहले, ये लिखा, किसने लिखा, बाई सफोकलीज ने, यूरिपिडीज ने, अरिस्टोफेंज ने, इसेकिलस, तो इसका अंसर है, इसेकिलस, ये अंसर है, इसेकिलस, ये सबसे पहली जो है, ओल्ड एस्ट सर्वाइविंग, जो अब तक, बाकी है, मौजूद है, वो दा पर्शियंस ड्रामा है पहला, नमर आगे 15 है, दा शॉर्टेस्ट ग्रीक ट्रैक गी, ये तो बड़े-बड़े ड्राम है नो, पर ये बताना है कि शॉर्टेस्ट इन मेसे सबसे पहला कौन सा है, तो शॉर्टेस्ट जो ड्रामा था, वो रीसस, यानि रीसस, रेटन बाई ये लिखा है, रेसस्ट किसने ल सबसे पहले जो शॉर्टेस्ट ग्रीक ट्रैक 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 ग्रीक ट्रैक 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 ट्रामे की तो उसके कितने हिससे होते हैं, उसके दीन हिससे होते हैं, यूनिटी ऑफ प्लेस नमबर वान, यूनिटी ऑफ टाइम, यूनिटी ऑफ एक्षन, तो इसक यहां लफजों में PTA के नाम से याद कर रहे हैं, यानि ग्रेक ट्रेल्जी के त्री पार्ट्स होते हैं, unity of place, P से place बन गया, unity of time, P से time बन गया, unity of action, A से action बन गया, नमर 17 क्वेस्टन है, the father of Greek, didactic, poetry कौन से होते हैं, didactic, नासियाना poetry, जिसमें को नसीयत की जाए, जिसके अंदर को moral हो, the father of Greek, didactic poetry, यानि instructional and informative poetry बाद कौन था, hisode उसका नाम था, hisode, इसको आम लफजों में hisode बोलते हैं, इसको, hisode, the father of Greek, didactic poetry कहा जाता है, दूसरे लफजों में ग्रीक में इसको फैसिदोस और लैटर लैटर लैगरीज में इसको फैसिदोस बोलते हैं, आगे total Greek tragedies, number 18 number question है, total Greek tragedies कितनी थी, तकरीबन 30 total Greek tragedies थी, number 1 पे इसमें से 6 जो है, अलिसक ने लिखी, और number 2 जो है, यह उने सफ़कलीस ने लिखी, नमबर 3 पे यह Eulipides ने 17 लिखी, तो इस तरह यह 30 बन लिखी, number 19 है, what is a tragedy, tragedy क्या होती है, tragedy को दूसरे लफजों में attic tragedy भी कहा जाता है, यानि attic tragedy, attic tragedy या tragedy दोनों का एक मतलब है, इसकी definition है, our dramatic poem, एक ऐसी drama ही poem होती है, our play होता है, in formal language में, रस्मी दुआन में, and has a tragic, our unhappy ending, इसका ending जो है, वो unhappy होता है, सीधे लफजों में tragedies किसको बोलते हैं, ऐसा drama, a play, which has an unhappy ending, unhappy ending होता है, जिसमें hero या heroine में से किसी एक की death हो जाती है, end पे, या दोनों की death हो जाती है, यानि tragedy का play का जो end है, वो गम पर होता है, वो पर होता है, सारों पर होता है, यानि उसमें एक अलमिया दिखाए जाता है, tragedy होती है, तो उसको हम tragedy बोलते हैं, अब how did tragedy start, tragedy कैसे start होई, इसको देखने से पहले पहले tragedy को देख लें, tragedy, Greek word जो है, tragedy, tragedy, दो लफजों से मिलके बना है, लफज है, ये Greek words है, tragos plus odd, tragos जो Greek word है, इसका मदलब God, और odd का मदलब song या greet, ये दोनों आगे चलके, Latin language में, इनको tragodia, और आगे old French में, ये tragedy बन जाता है, तो इस तरह, इसका little meaning देखें तो हम, tragedy means the song of a God, यानि बक्रे के बारे में गीट, अब देखें, how did tragedy start, tragedy कैसे start होई, when in Athens, युनान को बोलते हैं, Greek, when in Athens, ancient hymns, जो पुराने भजन होते थे, अंबिया गीत होते थे, जिनको हम, detriments, वर कहा जाता है, वर संग वो गया जाते थे, in honor of, the God, जो देवता, Dionysus था, उसकी तारीफ में गया जाते थे, इसको God of wine शराब कर देवता भी कहा जाता है, these hymns, यह जो मना जात थे, यह हम्डिया गीत थे, वर लेटर बाद में adapted, इफ्तियार किये गए, for choral, यानि chorus के लिए, chorus के जो processions थे, जलूसोत निकलते थे, in which participants, जिनमें शुरका, would dress up, लिबास पहनते थे, in costumes, बल्बुसाद, and mask, और mask लगाते थे, of God's skin, बकरे की, जो खाल के मास्क होते थे, मल्बुसाद, कॉस्टिम्स होते थे, वो लगाते थे, इस तरह आई, this way, the song sung in God's skin, वो गीत, जो बकरे की खाल को पहन कर, गाय जाता था, उसको tragedy कहा गया, यानि literary tragedy का मतलब है, this song was a God, question number 21st देखें, उर्दू का portion है ये, PPSC में आता है, चाहे वो उर्दू lecturer हो, English का lecturer हो, CSS के हो, PMS का कोई भी exam हो, chemistry, bio physics, उन सब के exam में ये portion आता है, तो पहला देखें, तवेली के बला, बंदर के सब, इससे क्या मुराद है, किसी का नाम लेना, किसी का इनाम लेना, किसी की तारीफ करना, कुसूर किसी का, सब्सक्रा कोई और भूगते हैं, इन मेंसे कोई भी नहीं, तो इसका ये सी जो है, ये correct answer है, कुस्टन नमबर 22 देखें, सब्सक्रा कदम होना मावरा, इसका मफूम क्या है, मुबार्ख होना, चारतार्फ सब्दा होना, संसान होना, मनहूस होना, तो इसका ये option है, बी जुजए है, मनहूस होना, इसका जो अफ्रेक्ट आंसर है, ये सी जुजए है, मजबूरी के दैट नेकी का काम करना, इसका जो अफ्रेक्ट आंसर है, ये सी जुजए है, मजबूरी के दैट नेकी का काम करना, नमबर आगे टुजए है, उन्ट के मुँ में जीरा, से क्या मुराद है, इस जुजए है, किसी चीज़ का बहुत ज्यादा होना, बे मज़द चीज़, उन्ट का खाना, और डी जुजए है, किसी चीज़ का बहुत कम मिलना, तो ये डी जुज़, इसका अंसर पुरेक्ट है, आगे नमबर टुज़, बगले ज्हांकना से क्या मुराद है, नमबर वन है, तसलिक कर लेना, नमबर टू है, बगले ज्हांकना का मतलब है, कोई ज्हांकना का मतलब है, ये बी जुज़, इसका पुरेक्टर आंसर है, नमबर टूइटी सिक्स है, अलाम एकबाल की नज़म, वालदा मरहुआ की आदमे, उनके किस मजमूद से ली गई है, नमबर ए, बांगे दरा, नमबर टू है, बाले जिबरी, नमबर त्री है, जड़बे के लिए, नमबर फूर है, अरमदाने हिजाद, तो ये पहली जो है, बांगे दरा से ये पौइम लिगए ये, मरहुआ, वालदा मरहुआ की आदमे, बांगे दरा पहली किताब है, उसमें ये शामिल है, नमबर आगे 27 है, बुल्शन हिंद के मौलफ, यानि इसके राइटर कौन है, नमबर वान है, मिर्दा किमीर, नमबर टू, मिर्जा अली लुटफ, नमबर सी है, मिर्जा शौक, नमबर बी है, पुदर्तुला शाब, तो इसका बीज उस कुरेक्ट है, मिर्जा अली लुटफ, ये इसका कुरेक्ट आंसर है, नमबर 28 है, ड्रामा मीठी चुरी किसकी तस्नीफ है, ड्रामा मीठी चुरी किसने लिखी है, ये किसका ड्रामा है, नमबर ए अब्दुलहरीम शर्र, नमबर दो सेयद इम्तियाद इलिताज, नमबर थ्री आगा हशर काश्मीरी, नमबर फोर है चिराग हसन हसर, तो इसका जो है मीठी चुरू जो है या आगा हशर काश्मीरी, इसका ड्रामा है मीठी चुरी, आगा हशर काश्मीरी, नमबर अनारकली सेद इंक्याज लिताज और नमबर डी है फुटबास की गास बानो कुदसिया तो इंदरसवा जो है ये पहला ड्रामा था उर्दू का और अमानत लखनवी ने लिखा था इसका ये पुरेक्ट आंसर है उर्दु का पहला ड्रामा इंदर सभा था जो अमान कला कर्मी ने लिखा नमबर आगे 30 है चलते हो तो चीन को चलिए ये एक सफर नामा है किसने लिखा है नमबर वान मुश्ताक एहमद यूस्वी नमबर तू राजा सालो नमबर थ्री सद्दीक सालक और नमबर चार इबने इंशा तो ये इबने इंशा ने ड्रामा ये सफर नामा लिखा है इबने इंशा जो चलते हो तो चीन को चलिए क्वेशन नमबर थर्टी वन देखें डिफाइन मशीनरी मशीनरी क्या होती है दा पार्ट क्लेट बाई डीटीज एंजल एंड डैमन जिन भूत जो एरियल बगएरा जैसे कि टेंपेस्ट में एरियल है इन पोएम इस काल्ड मशीनरी पार इसेंपल अलेक्जेंडर पॉप्स पॉइंड रेप ऑफ डिलॉप में यह डीटीज एंजल और डैमन यह मशीनरी के तौर पर इस्तिमाल किये गए थर्टी सेकंड थर्टी टू क्वेशन नमबर देखें अकाडिन टू ब्लूम फील्ड यह ब्लूम फील्ड एक्सपर्ट ऑफ लिंग्विस्टिक्स है यह डेजिशन करता है किसकी दा अर्गिनाजिशन ऑफ साउंड इन्टू पैटर्ण इस कॉल्ड क्या कहलाता है फॉनालोजी कहलाता है फॉनेटिक्स एंथ्रोपालोजी यह लेक्सिगराफी इसका क्रेक्ट आंसर है ए फॉनालोजी 33 क्वेशन देखें फुनीम फोन एड हैलो फोन आर्ट कंसेप्ट ऑफ यह किसके कंसेप्ट है Phonology के, Anthropology के, Phonetics के, Linguistics के तो इसका correct answer है Phonology 34 question देखें When a pigeon becomes a lingua franca It is God, इसको क्या कहते हैं Dialect कहते है, Idelect, Kariol या Diglossia तो इसका correct answer है C, Kariol बोलते हैं इसको Number आगे 35 question देखें Another aim for grammar translation method GTM यानि grammar translation method को और English में क्या कहा जाता है Aural method कहा जाता है, Classical method कहा जाता है Direct method या Communicative method तो इसका correct answer है B, जो Classical method इसको कहा जाता है यानि पुराना old method जो grammar translation का है इसका old है Direct method Number आगे 36 देखें The set of all possible grammatical sentences in a language is called ये क्या कहलाता है Lang कहलाता है Lee language, parole, all of these तो इसका correct answer है C, parole कहलाता है Number आगे 37 है scientific study of production Scientific study of production Production P, Transmission T and Reception R Of speech sound is called क्या कहलाता है Anthropology, Lexigraphy, Phonology, Phonetics क्या कहलाता है Scientific study of production, transmission and reception of speech sounds So, ये phonetics कहलाता है Number आगे 38 देखें 38 38 The third year, question number This structure of phrases are sentences यानि sentences और जो जूदे जुदे जुमला फ्रेज होते हैं उनकी जो structure है वो क्या कहलाती है Is called Semantic कहलाती है Syntax Morphology या Phoneme कहलाती है तो इसका correct answer है B, Jus Syntax 39 question देखें the study of mankind and of culture is called यानि तेदीब या स्काफ्त और इंसानों को मुतालिका कहलाता है तो correct answer है इसका एजुज एंफ्रोपॉलोजी question no.40 देखे a sentence that contains two or more independent classes ऐसा जूमला जिसमें दो या दो से ज्यादा खुद मुक्तियार अदाज कलादी जिस्यन हो no subordinate class और कोई महतायत कलाद ना हो इज़ाज क्या होता है simple sentence होता है compound sentence होता है complex sentence होता है या none इन में से कोई भी नहीं तो compound होता है इसका accurate ज्वाब है be juice compound sentence होता है 41 है who wrote the world famous novel शेलाक होंज जो के 1887 में पब्लिश हुआ यह किस ने लिखा जैंस चैस कैनन डाइल डाइलन्थ हॉमर्स या एक जी वैल्स ने तो इसका बीज उस correct है कैनन डाइल इसका यह शेलाक होंज यह किसको डेडिकेट थी डाइलन्थ को की जैसी वास्तन को की वैस्तन को इसरा पाउंड को की या जे इ सपिंग राम तो इसका correct answer है C. जूज इसरा पाउंड 43. क्वेश्चन है काई अदम resigned from the membership of Congress काई अदम ने Congress से अपनी अलाइज की कब की उसके membership से तो इसका answer है 1933, 1916, 1920, 1922 C. जूज एकुरेट है 1920 यानि 1920 में काई अदम Congress को मुकमल तोर पर छोड़ गया और 1913 में काई अदम ने शमुली ते तियार की थी मुस्लम लीग में 1913 में उसको छोड़ दिया फिर मुस्लम लीग के हो रहे है 44 है, डबल 4 Which country is the largest producer of shell gas Shell gas कौन से मुलक है जो सबसे ज़्यादे shell gas पैदा करता है Qatar है, Russia है, Iran है USA, America है यह डी जूस दुरुष्ट है America, America सबसे ज़्यादा Shell gas पैदा करने वाला मुलक है 45 है, plants primarily get their nitrogen from पौदे अपने nitrogen कहां से हासल करते है Soil मिटी से, atmosphere से, rain से, none of these Soil मिटी से वो अपनी जो nitrogen वो हासल करते है यह जूस इसका accurate है Number 46 है आगे, यह 46 है Write the synonym of the following यानि पहला वर्ड है PEEK या PEEK British, American में पढ़ेंगे तो इसको पढ़ेंगे PEEK British में पढ़ेंगे तो इसको PEEK पढ़ेंगे PEEK का मज़र होता है उक्सान है उभारना इसका ए जूस है question स्वाल करना, delay, ताखिर करना करो उगाना, अराउ उभारना तो इसका accurate है दी जूस Number 47 है, circumvent इस circumvent का आपने लिखना है synonym, hate, synonym hate, नभरत करना seek, class करना, avoid, बचना तो synonym circumvent का मतलब भी बचना होता है और avoid का मतलब भी बचना होता है तो इसमें से circumvent का avoid आ देगा अगला number है, write the antonym, the antonym लिखना है आपने पहला word है, acumen acumen का मतलब भी उता है तेज, चलाक, तेज भेहम तो इसका पहला जूस है stupidity, हिमाकत, बेवकूफी stupidity bland और pliable तो इसका answer है stupidity हिमाकत, बेवकूफी यह जूस है और last question है paper number one जो English language literature, linguistic for all the exams जितने भी exams है उनमें lectureship and subject specialist है उसके अलावा H.M. headmaster के जो इंतहानात है, उनके लिए double S.E.N. subject specialist और triple S senior subject specialist इनके exam का मैंने ये serial number one बनाया, paper number one इसके अंदर 50 question है तो इसका ये last question है general knowledge का है the world the oldest airline of the world दुनिया की सबसे जो कदीम तरीन, पुरानी तरीन, सबसे पुरानी जो airline है उसका नाम क्या है KLM नीदर लैंड की है लुफथांसा ये जर्मनी की है और डेल्टा ये अमेरिका की airline है तो इसका right answer है oldest airline of the world जो है वो नीदर लैंड की एज उज़ है और इसका ये नीदर लैंड की है इसका नाम है KLM उमीद है कि आपको ये आज की जो सीरीर मैंने शुरू किये पेपर नमबर वान फिफ्टी क्वेस्टन पर कंसिस्ट है ये आपको पसंद आएगी थैंक्यो